Hello my friend, तो कैसे हो आप सभी लोग? I hope बहुत ही ज़्यादा मस्त होंगे। एंड अगर मस्त नहीं होना तो इस वीडियो को देखने के बाद एकदम से मस्त हो जाओगे। क्या आप सभी free fire के अंदर auto headshot मारना चाहते हो? तो आप सबने बिल्कुल सही वीडियो पर क्लिक किया है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आप सबको कुछ auto headshot settings बताने वाला हूं जिनका यूज करके आप सब free fire में auto headshot मार सकते हो। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज मैं आप लोगों को अभी बताने वाला हूँ, जो headshot setting मैं आप लोगों को अभी बताने वाला हूँ, अगर आप उन सेटिंग्स को स्टेप बाय स्टेप बिना स्किप किए फॉलो करोगे तभी ये सारी की सारी सेटिंग्स वर्क करेगी। एंड मैं आपको वीडियो में चार सेटिंग्स बताने वाला हूं, जिनमें से फोर्थ वाला सेटिंग सबसे इंपॉर्टेंट होने वाला है, जिसके बिना बाकी की तीन सेटिंग्स वर्क नहीं करेंगे। इसीलिए इन चारों स्टेप को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। लेकिन इन सभी सेटिंग्स के बारे में बताने से पहले तुम्हारे इस भाई की एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप सब चैनल पर न्यू आए हो एंड अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज यार जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेलेक्ट कर लेना, वरना इस तंत्र को ढूंढते हुए आओगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं एंड आप लोगों को इन सेटिंग्स के बारे में बता देते हैं। सो, अभी जो मैं आप सबको ये सेटिंग्स बताने वाला हूं वो settings mobile setting and game settings होने वाली है, इसीलिए एक भी सेटिंग को मिस मत करना। एंड ये सभी की सभी सेटिंग मैं आप सबको अपने मोबाइल के ऊपर दिखा दूंगा। आप सबको वीडियो के राइट साइड मेरे मोबाइल का स्क्रीन दिखाई दे रहा होगा एंड आप सबको कुछ भी नहीं करना, सिर्फ मेरे मोबाइल की स्क्रीन को फॉलो करना है एंड हर एक पॉइंट को अच्छे से समझ के अपने मोबाइल में अप्लाई कर लेना है। चलिए मैं आप सबको सबसे पहली नंबर सेटिंग के बारे में बताता हूं एंड इसके बाद आप सबको हर एक setting step by step follow करनी पड़ेगी। गाइस आप लोगों को क्या करना है, अपने मोबाइल का स्क्रीन ओपन करना है एंड आप लोगों को अपने मोबाइल की सेटिंग के अंदर आ जाना है। जैसे ही आप अपने मोबाइल की सेटिंग के अंदर आओगे आप लोगों को बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देंगे, लेकिन आप लोगों को एक ही ऑप्शन सेलेक्ट करना है जिसका नाम है एडिशनल सेटिंग। अगर आपके पास मोबाइल में एडिशनल सेटिंग नहीं है तो आप लोगों को बाहर भी ये ऑप्शन मिल सकता है। तो आप लोगों को एडिशनल सेटिंग के अंदर जाने के बाद आप लोगों को क्या सर्च करना है, कीवर्ड एंड इनपुट मेथड। जैसे ही आप कीवर्ड एंड इनपुट मेथड के ऊपर क्लिक करोगे आप लोगों को यहाँ पर भी बहुत सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे, जिनमें से एक ऑप्शन है पॉइंटर स्पीड। मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, मेरा यहाँ पे पॉइंटर स्पीड नीचे की तरफ है, तो मैं जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो आप लोगों को ये क्या दिखाएगा, मीडियम टाइप का दिखाएगा। एंड इसको हम क्या कर सकते हैं, डिक्रीज एंड इंक्रीज अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो मोबाइल के हिसाब से तो क्या होता है, मीडियम होता है, लेकिन हमको अगर अपने गेम में हेडशॉट्स मारने हैं, ज़्यादा से ज़्यादा हेडशॉट्स मारने हैं, तो आप लोगों को क्या करना है, ना तो इसको कम करना है, ना ही इसको मीडियम रखना है एंड ना ही इसको 75% रखना है, बल्कि आप लोगों को क्या करना है, इसको एकदम फुल 100 कर देना है। इतना करने के बाद आप लोगों को दूसरा सेटिंग अप्लाई करना है। अगर आप लोग step by step follow in setting को करोगे तभी ये सेटिंग वर्क करेगी। तो हमारा सबसे पहला सेटिंग ये था पॉइंटर स्पीड, इसको आप लोगों को क्या करना है, एकदम फुल कर देना है। आप लोगों के हेडशॉट लगने के चांस बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज होंगे। एंड उसके बाद बात करते हैं हमारे सेकंड नंबर स्टेप के बारे में। गाइज हमारा जो सेकंड नंबर स्टेप है आप लोगों को मोबाइल की सेटिंग के अंदर ही मिलेगा। ये जो मैं सेटिंग आप लोगों को बताने वाला हूँ वो सभी की सभी मोबाइल सेटिंग्स है, तो आप लोगों को मोबाइल के अंदर ही मिलेंगी। तो आप लोगों को क्या करना है, फिर से एडिशनल सेटिंग के अंदर जाना है। एंड अगर आप लोगों के मोबाइल के अंदर एडिशनल सेटिंग नहीं है तो आप लोगों को सिंपली से सर्च करना है एक्सेसिबिलिटी। तो आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर मुझको एक्सेसिबिलिटी मिल गया है तो आप लोगों को भी अपने मोबाइल के अंदर एक्सेसिबिलिटी के अंदर ही जाना है। तो जैसे आप लोगों को एक्सेसिबिलिटी मिल जाता है आप लोगों को क्या करना है, उसके ऊपर और बहुत सारे ऑप्शन आप लोगों को दिखाई देंगे, जैसे कि magnification, colour correction, text to speech, output, talk back, accessibility, मतलब कि बहुत सारे ऑप्शन आप लोगों के सामने आ जाएंगे। बट आप लोगों को क्या सर्च करना है, लार्ज माउस पॉइंटर या फिर लार्ज माउस क्रोशियर आप लोगों को दिखाई देगा। तो आप लोगों को इस ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। वैसे क्या होता है जनरली हर एक मोबाइल के अंदर ये इनेबल नहीं होता है, ये ऑफ होता है। लेकिन हमको क्या करना है, अगर हम लोगों को free fire के अंदर ऑटो हेडशॉट्स मारने हैं या फिर हेडशॉट्स मारने हैं, अच्छे खासे हेडशॉट्स मारने हैं, तो हमको जो ये लार्ज माउस पॉइंटर होता है ना उसको इनेबल करना पड़ेगा। इससे क्या होगा, हमारे माउस के मतलब कि मोबाइल के अंदर जो पॉइंटर्स होते हैं ना उनका स्पेस इंक्रीज हो जाएगा एंड मोबाइल का सेंसिटिविटी इंक्रीज होगा, जिससे आप लोगों के हेडशॉट लगने और भी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएंगे। तो ये था हमारा सेकंड नंबर सेटिंग। अभी बात करते हैं हमारे तीसरे नंबर सेटिंग के बारे में, जो कि फोर्थ नंबर सेटिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो गाइज अभी बात करते हैं हमारे तीसरे नंबर सेटिंग के बारे में, जो भी आप लोगों को कहाँ पे मिलेगा, एक्सेसिबिलिटी के अंदर मिलेगा। तो मेरे मोबाइल के अंदर वो एक्सेसिबिलिटी कहाँ पे है, एडिशनल सेटिंग के अंदर। तो मैं एडिशनल सेटिंग के अंदर जाऊँगा। उसके बाद आप लोगों को जाना है एक्सेसिबिलिटी के अंदर, ठीक है। तो एक्सेसिबिलिटी के अंदर जाने के बाद आप लोगों को बहुत सारे ऑप्शन आपको फिर से मिलेंगे, लेकिन आप लोगों को क्या करना है, touch and hold delay and time taken to action, मतलब कि यहाँ पर कितना टाइम लिया जाता है एक्शन को करने के लिए। अगर आप लोगों का ये टाइम टेकन वाला जो ऑप्शन है ना वो टेन सेकंड है या फिर थ्री सेकंड है या फिर वन सेकंड है, हर एक मोबाइल के अंदर अलग अलग होता है। तो आप लोगों को क्या करना है, वो कम से कम कर लेना है। डिफॉल्ट अगर मतलब कि मिनी सेकंड है, जीरो पॉइंट जीरो वन सेकंड है या फिर टेन सेकंड है या फिर वन सेकंड है, तो आप लोगों को कम से कम करना है। तो मैं तो यहाँ पे डिफॉल्ट रहने देता हूँ क्योंकि मैं इसको यूज़ नहीं करता, लेकिन अगर आप लोगों को हेडशॉट मारने हैं तो आप लोगों को इसका यूज़ करना पड़ेगा। जितना कम सेटिंग आप अपने मतलब कि जितना कम सेकंड आप रखोगे, आप लोगों का जो टच रिस्पॉन्स होगा उतना ही ज़्यादा होगा। उसके बाद देखिए दोस्तों, उसके बाद आप लोगों को टच एंड होल्ड डिले देगा, दिखाई देगा। वैसे तो बहुत सारे मोबाइल्स के अंदर ये मीडियम भी होता है एंड शॉर्ट भी होता है, लेकिन अगर आप लोगों को हेडशॉट्स ही मारने हैं, ज़्यादा से ज़्यादा हेडशॉट्स ही मारने हैं, तो आप लोगों को ना तो ये मीडियम पे रखना है ना ही ये रखना है लॉन्ग पे। आप लोगों को क्या करना है, हमेशा शॉर्ट पे रखना है। वैसे तो हर मोबाइल के अंदर ये शॉर्ट पर ही होता है, लेकिन अलग अलग मोबाइल के अंदर ये मीडियम भी हो जाता है। सो गाइस ये था हमारा तीसरा नंबर सेटिंग। अभी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ सबसे main and important fourth setting के बारे में, जो कि इन सभी सेटिंग्स के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। सो गाइस वैसे तो ये मोबाइल सेटिंग मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, वो गेम के अंदर भी मिलती है आप लोगों को, उसको बोला जाता है सेंसिटिविटी, मतलब कि एक तरीके से मोबाइल का सेंसिटिविटी इंक्रीज आप लोगों को करना है। इससे आप लोगों के हेडशॉट लगना जो होगा वो इंक्रीज होगा। कैसे होगा मैं आप लोगों को बता देता हूँ। मान लीजिए आप लोगों का जो मोबाइल का सेंसिटिविटी है वो इंक्रीज होगा, आप लोग अगर ड्रैग करोगे तो आप लोगों का जो ड्रैग होगा वो सीधा पाँव से सीधा हेड पे ऊपर लगेगा एंड आप लोगों के हेडशॉट ज़्यादा लगेंगे। तो वो क्या होता है, आप लोगों ने डीपीआई का नाम तो सुना ही होगा, आप सब जानते हो। अगर नहीं जानते तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। आप लोगों को अबाउट फोन सेक्शन के अंदर जाना है, वहाँ पर कुछ वर्जन आप लोगों को मिलेंगे, तो आप लोगों को बिल्ड नंबर पर सेवन टाइम्स क्लिक करना है। सेवन टाइम्स क्लिक करने के बाद आप लोगों का जो डेवलपर ऑप्शन है वो ऑन हो जाएगा। आप लोगों को बाहर भी मिल सकता है एंड एडिशनल सेटिंग के अंदर भी मिल जाता है। मेरे मोबाइल के अंदर एडिशनल सेटिंग के अंदर है, तो एडिशनल सेटिंग के अंदर जाने के बाद आप लोगों को यहाँ पर डेवलपर ऑप्शन दिखाई दे जाएगा। तो आप लोगों को क्या करना है, अपना जो डेवलपर ऑप्शन होता है ना वो ऑफ होता है, उसको क्या कर लेना, ऑन कर लेना। उतना करने के बाद आप लोगों को क्या करना है, क्लिक कर देना, ओलो कर देना है।
फॉलो करने के बाद आप लोगों को नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है एंड आप लोगों को यहाँ पर ऑप्शंस मिलते हैं window animation scale, transition animal scale and animator duration scale and smallest width. तो ये जो होता है दोस्तों इसको बोला जाता है डीपीआई। अगर आप लोग इसको इंक्रीज करोगे ना तो आप लोगों के मोबाइल का सेंसिटिविटी होगा ना वो इंक्रीज हो जाएगा। मैं अपना जो स्मॉलेस्ट विड्थ है मतलब कि डीपीआई है वो 596 रखता हूँ एंड मैंने बहुत सारी वीडियो में भी आप लोगों को बताया है। अगर आप लोग डीपीआई का यूज़ करोगे तो आपके मोबाइल का सेंसिटिविटी जो होगा वो इंक्रीज होगा। ठीक है गाइस, तो देखिए आप लोग देख सकते हैं मेरे मोबाइल का जो फंट है वो बिल्कुल छोटा हो गया है। एंड अगर मैं बात करूँ एनिमेशन स्केल्स की तो इनके अंदर क्या होगा, आप लोगों का जो टच रिस्पॉन्स नहीं बोलूँगा, मतलब आप लोगों का जो एनिमेशन का तरीका होगा ना, जैसे ऐप खुलने का तरीका, ऐप बैक होने का तरीका, तो वो क्या हो जाएगा, बहुत ही ज़्यादा फास्ट हो जाएगा। तो इनको तो मैं यूज़ नहीं करता एंड आप लोगों को रिकमेंड करूँगा कि आप भी इनका यूज़ मत करना क्योंकि आपके मोबाइल के अंदर कुछ प्रॉब्लम आ सकती है। लेकिन जो मैंने आप लोगों को चार सेटिंग बताई है, अगर आप लोग उनको रेगुलर तरीके से यूज़ करते हो, अच्छे तरीके से यूज़ करते हो, एंड डीपीआई के ऊपर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो भी बना रखी है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप सब चाहे वो वीडियो जाके देख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सो गाइज मैंने चारों के चारों headshot setting आप लोगों को बता दिया है। I hope आप सबके लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी। चलिए फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो को एंजॉय करते रहना।